हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे youtube channel में। जैसा कि आप सब जानते हो कि 10 फरवरी Railway NTPC जो फर्स्ट शिफ्ट है उसकी एग्ज़ाम है वो समाप्त हो चुकी है और आज की शिफ्ट में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे। अगर गाइज आपने आज की शिफ्ट का पेपर दिया है तो प्लीज़ आपको जो जो क्वेश्चन याद है प्लीज़ नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ताकि जब भी कोई नया स्टूडेंट ये वीडियो देखेगा उनको भी पता चल सके कि आज की शिफ्ट में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को दबाकर प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बगल में स्थित बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर कर ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज की शिफ्ट में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। सबसे पहला क्वेश्चन है, जो डीआरडीओ है इसकी स्थापना कब हुई थी? यानी जी डीआरडीओ है इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। डीआरडी की फुल फॉर्म है defence research and development organisation. और डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? जी सतीश रेड्डी इसके अध्यक्ष हैं। और डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यू दिल्ली में डीआरडीओ का मुख्यालय स्थित है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएन ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जो ओएनजीसी है इसका मुख्यालय देहरादून में स्थित है। और ओएनजीसी की फुल फॉर्म है oil and natural gas corporation. और इसके अध्यक्ष कौन है? ओएनजीसी के शशि शंकर इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पार्लियामेंट में जॉइंट सेशन किस आर्टिकल में आता है? यानी जो पार्लियामेंट होता है उसमें जॉइंट सेशन है ये कौन से आर्टिकल में आता है? अनुच्छेद 108 यानी आर्टिकल 108 में आता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ENIAC का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर किस यूनिवर्सिटी ने बनाया था? यानी जो ENIAC है इसका प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है वो कौन सी यूनिवर्सिटी द्वारा बनवाया गया था या बनाया गया था? इसका राइट आंसर है पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय। पेंसिल्वेनिया जो यूनिवर्सिटी है इसके द्वारा यो ENIAC जो है कंप्यूटर है ये बनाया गया था। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, PDF की फुल फॉर्म क्या होती है? ये कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है। जो PDF है ये इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट जो है वो PDF की फुल फॉर्म होती है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरब सागर की रानी किस नगर को कहा जाता है? यानी जो अरब सागर की रानी है वो कौन से नगर को कहा जाता है? इसका राइट आंसर है जो कोचीन है उसको अरब सागर की रानी का कहा जाता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेंथिस्ट राइटन कंस्ट्रक्शन किस देश का है? यानी जो लेंथिस्ट रिटर्न जो कंस्ट्रक्शन है वो कौन से देश का है? इसका राइट आंसर है इंडिया, यानी भारत का। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? यानी जो भारत का संविधान है इसको कब अंगीकृत किया गया था? छब्बीस जनवरी, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान है उसको अंगीकृत किया गया था। और इसको लिखा किसके द्वारा गया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा भारत के संविधान को लिखा गया था। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनओ में कितने स्थायी और अस्थायी सदस्य होते हैं? यानी जो यूएनओ है इसमें कितने स्थायी और अस्थायी सदस्य होते हैं? इसका राइट आंसर है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, ये यूएनओ की फुल फॉर्म होती है। इसमें कुल पंद्रह देशों में से पाँच सदस्य स्थायी होते हैं और जबकि दस अस्थायी सदस्य देश होते हैं। इसमें पाँच स्थायी होते हैं और दस अस्थायी होते हैं। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी? यानी जो वर्ल्ड बैंक है इसकी स्थापना कब हुई थी? जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी। इसका मकसद क्या था? जो द्वितीय जो वर्ल्ड वार यानी विश्व युद्ध हुआ था और विश्वव्यापी आर्थिक मंदी से जूझ रहे देश में आई आर्थिक मंदी को निपटाना इसका उद्देश्य था। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान अकेडमी की स्थापना कब हुई थी? यानी जो राष्ट्रीय विज्ञान अकेडमी है इसकी स्थापना कब हुई थी? सात जनवरी 1935 को राष्ट्रीय विज्ञान अकेडमी की स्थापना हुई थी और ये कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में स्थित है राष्ट्रीय विज्ञान अकेडमी। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना किसने की थी? यानी जो विक्रमशिला जो यूनिवर्सिटी है इसकी स्थापना किसने की थी? इसका राइट आंसर है धर्मपाल ने। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास का सिद्धांत किसने दिया था? यानी जो मानव विकास है, इवोल्यूशन है, इसका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? इसका राइट आंसर है चार्ल्स डार्विन ने। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम जनरल सेक्रेटरी कौन थे? यानी जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम जनरल सेक्रेटरी कौन थे? ए ओ ह्यूम थे। यानी कौन थे? ए ओ ह्यूम थे। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांजुली द्वीप कौन सी नदी बनाती है? यानी जो मांजुली जो द्वीप है वो कौन सी नदी बनाती है? इसका राइट आंसर है ब्रह्मपुत्र नदी बनाती है मांजुली द्वीप। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मास्को और ब्रह्मपुत्र नदी के मिलने से कौन सी anti tank guide guided missile बनाई गई थी? यानी जो मास्को और ब्रह्मपुत्र पुत्र जो नदी है, इन दोनों के मिलने से कौन सी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल बनाई गई थी? इसका राइट आंसर है सुपरसोनिक ब्रह्मोस जो मिसाइल है वो इन दोनों के नदी के मिलने पर बनाई गई थी। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के प्रकीर्णन की खोज किसने की थी? यानी जो प्रकाश का जो प्रकीर्णन है इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? इसका राइट आंसर है डॉक्टर सी वी रमन द्वारा इसकी खोज की गई थी प्रकाश के प्रकीर्णन की। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? यानी जो बुद्ध है उनका जन्म कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी नेपाल में हुआ था बुद्ध का जन्म, लुम्बिनी नेपाल में। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा का राष्ट्रीय वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? यानी जो गोवा है उसका राष्ट्रीय वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? इसका राइट आंसर है मोलेम राष्ट्रीय उद्यान, इसका राइट आंसर है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए एल किस फंक्शन ग्रुप का सुफिक्स है? यानी जो ए एल है वो किस फंक्शन ग्रुप को सुफिक्स है? इसका राइट आंसर है ए एल डी आइड को, एल डी आइड को। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2020 का कौन सा संस्करण था? यानी जो आईपीएल 2020 हुआ था इसका कौन सा संस्करण था? तेरहवां संस्करण था, इसका राइट आंसर है तेरह। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह बागपत से किसने किया था? यानी जो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था यह बागपत से किसके द्वारा किया गया था? इसका राइट आंसर है शाहमल के द्वारा, बहादुर शाह जफर जो नई दिल्ली के थे। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर को अरब सागर की रानी के नाम से जाना जाता है? वो इसका राइट आंसर है कोचीन को। और मसाले का बगीचा कहाँ पर स्थित है? केरला में। पूर्व का पेरिस जयपुर में स्थित है। भारत का स्विट्जरलैंड जम्मू कश्मीर को कहा जाता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर के लक्षण क्या है? आर के लक्षण क्या है? कोर्टोनिस्ट आर के लक्षण है। तो दोस्तों इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोटल मून ऑफ मार्स यानी टोटल चंद्रमा कितने हैं? इसका राइट आंसर है दो। Villi are present in the, इसका राइट आंसर है स्मॉल इंटेस्टाइन। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरेंज सीक्वेसिफिकेशन यानी इनको अरेंज करना है बढ़ते हुई यूनिट में। के बी जो है वो सबसे छोटी यूनिट होती है, इसके बाद में एम बी, इसके बाद में जी बी, इसके बाद में टी बी, इसके बाद में पी बी। सबसे बड़ी यूनिट पी बी है और सबसे छोटी यूनिट के बी है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में केले का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? यानी जो भारत देश है इसमें सबसे बड़ा केले का उत्पादक राज्य कौन सा है? तमिलनाडु। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किताब उल हिंद के लेखक कौन है? यानी जो किताब उल हिंद जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? अलबरूनी इसके लेखक हैं। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी स्टील कंपनी है? जो सेल है वह एक स्टील कंपनी है, इसके सीईओ कौन है? सोमा मंडल इसके सीईओ है। और इसकी स्थापना कब होती है? उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ चौवन को इसकी स्थापना होती है। और इसका मुख्यालय मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यू दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी इतनी थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आज की शिफ्ट का आप पेपर देख रहे हो तो प्लीज़ आपको जो जो क्वेश्चन याद है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को दबाकर प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको जो जो क्वेश्चन याद है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे ताकि जब भी कोई नया स्टूडेंट ये वीडियो देखेगा उनको भी पता चल सके कि आज के शिफ्ट में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को दबाकर प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बगल में स्थित बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर कर ऑल पर क्लिक कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care friends.
Video देखने के वास्ते थैंक यू भाई लोग। है ना, भी इसको लाइक भी करो भाई, कमेंट भी करो और सब्सक्राइब भी करो। ये तुम्हारा अपना चैनल है दादा।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। <laughs>